लॉकडाउन में सबसे त्रासदीपूर्ण घटना मजदूरों का पलायन रहा है, जिसमें कई मजदूरों को सैकड़ों मील की पैदल चलकर यात्रा करने में मृत्यु भी हो गई है। प्रदेश कांग्रेस पूर्व प्रवक्ता प्रमोद जैन ने सरकार से मांग की है कि पलायन करने वाले लोगों के संकट के समय में घर लौटने वाले मजदूर के प्रत्येक परिवार को एक लाख रुपए की आर्थिक सहायता राशि दी जाए तथा पलायन के दौरान जिनकी मौत हुई है, उनके परिवारों को दस लाख रुपए दिए जाए।
इस वक्त हमारे बीच मौजूद है खंडवा कांग्रेस के पूर्व प्रवक्ता और सद्भावना मंच के अध्यक्ष श्री प्रमोद जैन जी। प्रमोद जैन जी ने प्रवासी मजदूरों के हित के लिए सरकार के समक्ष कुछ बातें रखी है, जिन्हें वह उनके तरीके से बताना चाहते हैं। हम इसी संदर्भ में प्रमोद जैन जी से बात करेंगे।
इस लॉकडाउन के दरमियान जो सबसे त्रासदीपूर्ण घटना हुई, ये सबसे दुखद और दर्दनाक बात हुई, वो इसमें मज़दूरों का पलायन, जो जगह जगह से बेचारे पैदल चल के गिरते पड़ते उठते सोते बैठते और इस जिन परिस्थितियों में अपने घरों पे गए हैं, कितनी दर्दनाक सीन यानी अपन ने देखे हैं टीवी में, अखबारों में, यानी कोई तो बेचारा अपने माँ बाप को कंधे पे लाद के ले जा रहा है, कोई गर्भवती अपनी पत्नी को ले जा रहा है, कोई अपने सामान को साइकिल पे बाँध के ऊपर बच्चा छोटा है उसको भी बाँध दिया उसने और जा रहा है। कुछ बेचारे मजदूर जा रहे थे और थोड़ी दूर चल थक गए, उनने बोला चलो रेल की पटरी पटरी चलते हुए बहुत से मजदूर गए, उनने बोला थक गए हैं सो लो थोड़ी देर। सोए बेचारे थके हारे थे, नींद लग गई, गाड़ी धड़धड़ाती हुई रेलगाड़ी आई और चल गई और सबके सब मजदूर बेचारे कट गए, मर गए। ऐसी स्थिति में यानी बड़ी आपने उस्तादी उस्ता, उस्तादी बताई, बड़ी अपनी यानी बुद्धिमानी बताई कि एक दिन पहले घोषणा की कि भैया कल से लॉकडाउन। अरे तो आपने सोचा भी नहीं कि उन मजदूरों का जो बेचारे इधर उधर फंसे हुए उनका क्या होगा, वो कहाँ तक पड़े रहेंगे, उनको कौन पूछेगा देखेगा, उनकी व्यवस्था की जाना चाहिए थी। आप विदेशों से भर भर के ढो ढो के प्लेन के प्लेन भेजे आपने, हवाई जहाज उन, उनको लेके आए, फुग्गे में लेके आए, फ्री फंड में लेके आए, बिना पैसे के लेके आए, उनको यहाँ बड़े इज्जत के साथ में मान मर्यादा के साथ में लेके उनके घरों को छोड़ो और मजदूरों को भगवान के भरोसे छोड़ दिया तुमने। इस तरह की बड़ी विचित्र स्थिति बना दी थी, बनी है और अभी भी पलायन चल रहा है। हम तो सरकार से मांग करेंगे कि ये जो बेचारे इतनी दिक्कत में जो अपने घर पे पहुँचे मजदूर भाई होन, इनको एक एक लाख रुपए एक एक परिवार को दो आप।
खंडवा से बरकत कुरैशी की रिपोर्ट।